स्वागत है आप सभी का BBSR universe YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? एक दिन पहले अभी अक्षय कुमार की मच अवेटेड मूवी OMG 2 का ट्रेलर आया। इस ट्रेलर को सभी लोगों ने बहुत ही अच्छा प्यार दिया, एक पॉजिटिव रिस्पांस मिला इस ट्रेलर को और सभी लोगों ने कहा कि यह मूवी एक शानदार हो सकती है। तो आज इस मूवी आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस मूवी का कहानी क्या हो सकता है। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, आपको बहुत कुछ मालूम होगा। यह वीडियो पसंद आए तो जरूर आप अपने दोस्तों या फिर अपने चाहने वालों को जरूर शेयर करिएगा वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। इस ट्रेलर को देखने के बाद सबसे पहले ये मालूम पड़ता है कि एक सिंपल एक मिडिल फैमिली है जो कि महाकाल की नगरी जो कि उज्जैन में रहती है। इनके फैमिली में 4 से 5 सदस्य हैं। सबसे पहले जो है इनका एक लड़का हो सकता है, ये इनके भाई हो सकते हैं, ये इनकी वाइफ हो सकती हैं और ये इनकी माताजी और ये इनकी सिस्टर भी हो सकती हैं। ठीक है, एक सिंपल फैमिली, एक कॉमन फैमिली है। ओके, इनकी कॉमन फैमिली में इनके पिताजी एक किसी ऑफिस में, किसी गवर्नमेंट ऑफिस में कोई एक बहुत बड़ा नहीं लेकिन एक कॉमन सा कोई काम करते हैं। ये ऑफिस जाते वक्त अपने बच्चे को स्कूल छोड़कर ही जाते हैं, एक कॉमन फैमिली की तरह, एक मिडिल फैमिली की तरह, जो अक्सर भारतीयों में ऐसा होता है। और इसके बच्चे का, जैसे कि जो Pankaj Tripathi का जो लड़का है, उसके कुछ ऐसी एक्टिविटी जो है उसके द्वारा की जाती है, लेकिन अनफॉर्चुनेट दुर्भाग्य से वह एक्टिविटी किसी ने वायरल कर दिया और उस स्कूल के प्रिंसिपल यानी कि अरुण गोविल जी के द्वारा काफ़ी कुछ Pankaj Tripathi को सुनना पड़ता है। तो भाई जैसे कि जो एक्टिविटी जो भी वायरल हुआ है, हो सकता है कि आजकल हमारे जो आ, आ, समाज है काफ़ी रूढ़िवादिता है, काफ़ी ऑर्थोडॉक्स है, मतलब काफ़ी ज़्यादा कठोर समाज है आज का टाइम। ठीक है, और ऐसी चीज़ों को आज का समाज एक्सेप्ट नहीं करता। उसको लगता है कि ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट करना यानी कि अपने समाज को दूषित करना। लेकिन वहीं दूसरी तरफ उस बच्चे का सभी लोग स्कूल में मजाक बनाते हैं, लेकिन जो एक्टिविटी या लड़का किया होता है, जो भी एक्टिविटी हो तो मूवी देखने के बाद पता चलेगा, लेकिन यह एक्टिविटी हम सभी के महाकाव्य, हिंदू धर्म के धर्म के महाकाव्य में उसको एज अ एजुकेशन की तरह समझाया गया है, हम सभी के ग्रंथ में एज अ एजुकेशन की तरह समझाया गया है और वेस्टर्न कंट्री में उन सभी चीज़ को एक अच्छे तरीके से समझाया गया है। लेकिन भारत जैसे जहाँ पर इतना ज़्यादा डाइवर्स, जहाँ पर इतने ज़्यादा कास्ट, इतने ज़्यादा धर्म, इतने ज़्यादा समाज के लोग रहते हैं, ऐसी चीज़ों को वो एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं। तो सबसे पहले इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से विरोध होता है। इसके चलते सभी रिश्तेदार, मोहल्ले वाले, सभी दोस्त, सभी लोग इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाते हैं और फैमिली के प्रेशर में आकर वह बच्चा कहीं ना कहीं आत्महत्या कर लेता है, सुसाइड कर लेता है, जैसे कि आप सभी को ट्रेलर में देखकर पता चलता है। ठीक है, उन सारे प्रेशर में समाज का प्रेशर तो होता ही है, साथ साथ Pankaj Tripathi जो कि उस बच्चे के पिता रहते हैं उनके द्वारा भी कुछ प्रेशर दिया जाता है। जब उस बच्चे का एक्सीडेंट, मतलब कि जब उस बच्चे का सुसाइड हो जाता है, तो Pankaj Tripathi को इस बात का पछतावा होता है कि उनके द्वारा भी काफ़ी कुछ प्रेशर दिया गया। उसके बाद में उनको अपनी गलती का रियलाइज़ होता है कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, हमारे समाज को ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये एक नॉर्मल एक्टिविटी है, जो भी एक्टिविटी मूवी में दिखाई जाएगी, ये हमारे ग्रंथ, हमारे महाकाव्य और बड़े विकसित कंट्री जैसे कि वेस्टर्न कंट्री में ये एक एजुकेशन है। बाद में उनको अपनी इस गलती का पछतावा भी होता है Pankaj Tripathi को। उसके बाद में Pankaj Tripathi खुद के ऊपर ही केस करते हैं, जैसा कि आप ट्रेलर में देख देख सकते हैं जब कोर्ट रूम का ड्रामा आता है तो Pankaj Tripathi खुद के ऊपर ही केस करते हैं, खुद ही अपने आप को विक्टिम की तरह लेते हैं और खुद के ऊपर केस करने के बाद ही खुद के ऊपर केस भी लड़ते हैं। मतलब देखिए, एक इंसान दो काम कर रहा है, तो यही चीज़ सब देख के जो जज होता है वहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है कि ये कैसे हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये Pankaj Tripathi इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनको बहुत ही ज़्यादा पछतावा हुआ होता है, उनको लगता है कि उनके द्वारा या फिर आ, समाज के द्वारा उस उस बच्चे की जान गई है। तो उस Pankaj Tripathi क्या करना चाहते हैं, सो सोचते हैं कि क्यों ना हमारे ग्रंथ, हमारे महाकाव्य का एग्जाम्पल देकर उस सारे साक्ष्य को रखकर इस चीज़ को सही बताया जाए कि जो उस बच्चे ने क्या एक नॉर्मल एक्टिविटी है, ये हमारा एजुकेशन होना चाहिए। इससे क्या होगा कि समाज में ज़्यादा प्रेशर नहीं बढ़ेगा। जब Pankaj Tripathi या केस लड़ रहे होते हैं तो उस समय सारे लोग उनके खिलाफ होते हैं, उस समय उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। फिर उनके जीवन में Akshay Kumar, जो कि इस मूवी के अनुसार ये बताया जाता है कि ये भोलेनाथ का एक रूप है, उनके जीवन में आते हैं उनकी चीज़ों को आसान करने के लिए। अब Pankaj Tripathi का ये केस चलता रहता है, इनके अपोजिट में होती है Yami Gautam, जो कि यह बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड केस बन जाता है, क्योंकि भाई इसमें समाज को भी सामने रखना पड़ता है, क्योंकि जो भी काम आप करते हैं वो समाज से अलग होकर आप काम नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पर काफ़ी चीज़ों का क्राइटेरिया होता है। और Pankaj Tripathi को हर एक छोटी छोटी चीज़ का बहुत ही बुरे तरीके से सामना करना पड़ता है, उनको काफ़ी कुछ कठिनाइयाँ आती हैं क्योंकि उनके बच्चे का केस वो खुद लड़ रहे हैं और खुद के ऊपर लड़ रहे हैं। तो इसमें जो Akshay Kumar हैं वो भगवान भोलेनाथ का एक रूप की तरह आते हैं, उनकी सहायता करते हैं, उनकी जो जो छोटी छोटी कमियाँ होती है वो उनको बताते हैं। जैसे कि ये वाला सीन जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे बोलते हैं Akshay Kumar कि तुम मुझे यह मत बताओ कि गंगा कहाँ से बहती है। ये भाई लाइन तो भाई बहुत ही प्यारा लाइन था। तो ऐसे ही छोटे छोटे सीन्स हैं, जैसे कि यहाँ पे Pankaj Tripathi कहते हैं कि अगर मान लीजिए टाटा ट्रक से आपका एक्सीडेंट हो जाए तो आप केस किस पे करेंगे, उस ड्राइवर पे, उस ड्राइवर पे या फिर आदरणीय रतन टाटा पर। तो ये सब काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस चीज़ को बना देती है। तो ये तो मूवी भाई देखने लायक है, ये बहुत ही खास, बहुत ही शानदार मूवी है, ठीक है। अब इसके चलते क्या होता है ना, जब लोग इनका विरोध करने लगते हैं पहले, फिर फिर बाद में जब लोगों को इस बात का समझ में आता है कि ऐसे सिचुएशन से, ऐसे परिस्थितियों से सिर्फ एक बच्चा नहीं, समाज के लगभग हर बच्चे इस चीज़ से जूझ रहे हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि जो Pankaj Tripathi कर रहे हैं वो सही है। फिर सारे लोग स्कूल के खिलाफ कहीं ना कहीं हो जाते हैं, ठीक है, जैसा कि आप ट्रेलर में देख सकते हैं, सब लोग स्कूल के खिलाफ हो जाते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि अरुण गोविल सर के चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा उदास, चिंता ऐसा नज़र आ रहा है। तो पहले जो लोग Pankaj Tripathi के खिलाफ थे वो लोग अब साथ में हो गए हैं, क्योंकि उनको पता चल गया कि जो Pankaj Tripathi कर रहे हैं कहीं ना कहीं वो हमारे सभी समाज के लोगों की यही प्रॉब्लम है। फिर बाद में सारी जनता, सारे लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि जो हुआ उस बच्चे के साथ वो बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इस ट्रेलर को देखने के बाद इस मूवी का छोटा मोटा जो सार है, जो एक कहानी मोटा मोटा निकल के आता है, वो ये था। अगर आप सभी को ये अच्छा लगा हो, कुछ अगर लगा हो कि हाँ जो मैंने बताया ये सही है, और क्योंकि कहानी ऐसा ही है, क्योंकि सोशल इश्यूज़ पर ही कहानी है, तो अगर आपको सही लगा हो तो आपको इस वीडियो को जरूर लाइक करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में जो कि बहुत ही अच्छा शानदार हो सकता है। आप स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। जय हिंद, जय भारत।